हिमाचल पुदेश के हर गाउं शहर की ताजा तरीन खबरों के लिए जुड़िए तुड़े हिमाचल के साथ यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए तुड़े हिमाचल चैनल को फेस्बुक पर फॉलो कीजिए और पल-पल की खबरों के लिए सर्च कीजिए www.todayhemachal.com आपका विश्वास हमारी पहचान यूक्रेन और रूस के युद्ध का असर अब भारत में भी तेल के दामों में रिकॉर्ड तोर व्रद्धी यूक्रेन और रूस के बीच में चल रहे युद्ध का प्रभाव भारत में भी देखने को मिल रहा है दरसल जब से युद्ध शुरू हुआ तब से भारत में सन्फलार और रिफाइन जैसे तेलों के दामों में रिकॉर्ड तोर व्रद्धी देखी जा रही है बतादे कि भारत में हर साल 25 लाग मेट्रिक टान्सलन्फलार के तेल का आयात होता है जिसमें 70 प्रतिशत यूक्रेन से 20 प्रतिशत रूस से और 10 प्रतिशत अर्जंटीना से आता है लेकिन युद्ध के कारण अब ऐसा नहीं हो पा रहा जिसके कारण ही तेल के दामों में रिकॉर्ड तोर व्रद्धी हुई है खाने को रोटीन अजेब में पैसा हिमाचल के विद्यार्तियों ने 6 किलोमीटर पैदल चल कर पकड़ी ट्रेन यूक्रेन में जंग के बीच पसे हमाचली चात्र चात्राओं की परिजनों के चिंताएं बढ़ गई है जैसे जैसे यूक्रेन रोस के बीच युद्ध तेज हो रहा है वैसे वैसे परिजनों का दिल बैठा जा रहा है शिमला की छात्रा अनुष्का, कुठियाला, अदिती और मंडी जिला के कर्सोग की छात्र शिवांश तहेद कई छात्र छात्राइं वहां फसे हुए है वाटसप की जरीए इन विद्यार्थियों के बीच बीच में परिजनों से बात होती है चात्र शात्राओ के निसार वहां ना खानी को रोटी है और ना ही जेब में पैसा बचा है पानी बिस्कुट से गुजारा हो रहा है मदद के इंतिजार में 24 परवरी से ये अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन में छिपे हुए थे इमाचल में एक संक्रमित की मौत 264 नए मामले इमाचल प्रदेश में मंगलवार को एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज की मौत हो गई कांगराजिले में एक संक्रमित ने दम तोड़ा वहीं प्रदेश में कोरोना की जांच के लिए 1744 लोगों की सैम्पल लिए गए थे इन में से 274 के रिपोर्ट पॉजिटिव आई प्रदेश में 53 संक्रमितों के स्वस्त होने से सक्रिय मरीजों का आकड़ा 802 रह गया है एमाचल में फिर बारिश बरपारी के असार सौसे अधिक सडके अभी भी ठप एमाचल प्रदेश में बीते दिनों होई बरपारी से अभी भी सौसे अधिक सडके ठप पड़ी है राजया पात कालीन संचालन केंदर की ओर सजारी रिपोर्ट के अनुसार मंगलवार शाम 6 बजे तक प्रदेश में 170 सड़के यातायात के लिए बाधित थी वही 10 पेजल योजनाई भी प्रभावित है व्यफसाई के लपीजी सिलेंडर के दाम बढ़े वेरका का पैकेट बंद दूद भी 2 रुपे महंगा व्यफसाई के लपीजी सिलेंडर 105 रुपे महंगा हो गया मार्च में व्यफसाई को भुगताओ को 2185 रुपे सिलेंडर लेने के लिए चुकाने होंगी घरेलू सिलेंडर के लगातार पांच में महा भी दाम नहीं पड़ रहे नवंबर 2021 के दाम ही मार्च 2022 में भी लागू रहेंगे घरेलू भुगताओ को एक हजार दो रुपे में लपीजी सिलेंडर मिलेगा पहले योजना से जुड़े भुगताओ को 31.8 तीन रुपे की सबसीडी बैंक खाते में वापस मिलेगी निटी में 15 मार्च से ओफलाइन लगेंगी कक्षाई इमाजर पतेश के रास्टी ब्रोदेखी की संस्थान हमीरपूर में सनातक उतर के साथ अब सनातक प्रोग्राम की ओफलाइन कक्षाई शुरू होंगी कोरोना के मामलों में कमी के बाद सरकार के शिक्षिया मन्फ्राले ने सभी NIT में ओफलाइन कक्षाओं शुरू करने के निर्देश चारी कर दिये हैं NIT ने ओफलाइन कक्षाओं को लेकर शेडूल जारी कर दिया BTIC Engineering, Architecture और तीसरे वर्ष की ओफलाइन कक्षाओं पंद्रा मार्च से शुरू होगी दूसरे वर्ष की ओफलाइन कक्षाओं इकिस मार्च से और चोते वर्ष की कक्षाओं अठाईस मार्च से शुरू होगी इमाचल बनेगा एलेक्ट्रिक वाहनों का हाप प्रदर्शनी से लोगों को किया जाएगा चाक्रूप इमाज़ा बुदेश को एलेक्ट्रिक वाहनों का हब बनाया जाएगा, लोगों को जागरू करने के लिए मंडी के पड़ल मैदान में अंतरास्टिय शिवरात्री महुत सब में एलेक्ट्रिक वाहनों के प्रदर्शनी आयूजित की जाएगी इस प्रधरशनी में एलेक्टिक वाहनों के विफिन ने मौड़ल प्रधरशित किये जाएंगे वहीं लोगों को जानकारी उपलब्द करवाने के लिए मोटर वाहन निरिखषक तेयनाथ किये जाएंगे ये बात पंगर्बार को परिवहन मंत्री बिक्रम सिंग ने कही उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार राजी में इलेक्ट्रिक वाहनों को प्रोटसाहन प्रदान करने के लिए बहु आयामी प्रयास कर रहे हैं मौसम विभाग ने हिमाचल के साथ जिलो में जारी किया यल्लू अलाइट इमाचल में मौसम फिर से बदल सकता है पशिमी विख्षोप के कारण मौसम करवट लेगा मौसम विभाग का पूरवा नुमान है कि दो वा तीन माच को रासानी शिमला समेट राजी कही हिस्सों में हलके मध्यम शित्रों में बारिश ववर बारी होगी दो माच को मैदानी शित्रों में मौसम के साफ रहने का अनुमान है जबकि तीन माच को पूरे प्रदेश में मौसम खराप रहेगा महाशिवरात्री पर भोलेनार के दरबार में जय जय कार बैजनात में तीन बजे ही लगी भक्तों की कतारे देखिए तस्वीरे बगवान शिप के दरबार महाशिवरात्री पर परसज गए हैं जिला कांग्रा के शिवालियों में सुबह से ही श्रद्धालू ने दस्तक दे दी हमाचा पुदेश के जिला मुख्याले उना में 900 पेटी अवैड शराब मिलने के मामले में विजिलेंस ने सिरमोर जिले में तैनात आपकारी विभाग के इंस्पेक्टर को गिरफतार कर लिया आरोपी काफी समय से अंतरिम जमानत पर था हाई कोर्ट से अंतरिम जमानत तरद होते ही विजिलेंस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया जिसके बाद उसे कोर्ट में पेश किया गया जहां से आरोपी को तीन दिन के रिमांट पर भेज दिया गया अब इस मामले में कई खुलासे हो सकते हैं गौर हो कि बंदर अक्टूबर 2021 को जिला मुख्याले के पुराना हुश्यारपुर रोड पर विजिलेंस ने एक ट्रक 900 पेटी अवैच शराब के साथ पकड़ा था पूछताच पर चालक ने एक परमिट दिखाया जो जाच में फर्जी निकला युक्रेइन से घर लोटी दो छात्राएं भावुक होकर मां से लिप्टी इफशिता युक्रेइन के उस होरोज शहर से हमाचल प्रदेश के चंबा की इफशिता और अरुन्धती मंगलवार शाम साड़े साथ बजे घर पहुची माता पिता अपने बेचियों के घर पहुचते ही भावुक हो गए वहीं परिजनों के चेहरों पर बेचियों के लोटने के खुशी भी साब छलक रही थी इवशितानी घर पहुचते ही अपने मातापिता के चरण इस पश कर आशिरवात लिया और उन्धती के घर पहुचने के कुछी देर में परिजन उसे अपने साथ एतिहासे लक्ष्मी नारायन मंदिर ले गए झाल. झाल झाल